मेरे प्रिये साथियों, सबसे पहले मैं वेटरंस इंडिया से जुड़े सभी पूरों साहिनिकों को कारगिर विजय दिवस्की हर्दिक्ष उपकामनाएं देता हूँ आपका संग्ठन वेटरंस के बीच में लगातार अपनी सक्रीटा बनाए हुए है इसके लिए आप सभी बधाई के पात्र हैं साथी कारगिर विजय दिवस के आउसर पर मैं सभी सहिनिकों यों देश वाशियों को भी हर्दिक्ष उपकामनाएं देता हूँ कारगिर विजय दिवस के वल एक दिन नहीं है बलकि इस देश के सहिनिकों के पराक्रम और शौर का यह वियोत्स है साथियों हमरे देश में अनेक परव ऐसे आते हैं जो इस देश के बीर सपूतों के शौर और पराक्रम की याद दिलाते हैं वैसे तो हमारा देश इन वीरों के प्रती कृतक्यता को कभी नहीं भूल सकता फिर भी ये दिवस उन वीरों के सम्मान में हर बार एक नई जोती जला जाते हैं कारगल भी ये दिवस भी उन्हीं महान परवों में से एक है मैं आज के दिन मात्रिभूम पर अपना सर्वस्य नयुच्छावर कर देने वाले उन महान सेनानियों का अस्मरण करता हूं और उन्हें शीष जुगा कर अपनी फ्रद्धन्यली भी अर्पित करता हूं साथ ही उन सहीदों की माता हूं और उनके समस्थ परिजनों को भी मैं शीष जुगा कर नमन करता हूं मैं उन बहादुर सैनकों के प्रति भी अपनी कतगता परकट करता हूं जो युद्ध में घायल हो गए और किसी प्रकार की शारीरिक अक्षमता से घिर गए पर हमारा सौभाग्य है कि वे आज भी हमारे बीच हैं और सेरा सहित समाज को भी प्रेजित कर रहे हैं साथियों या किस वर्स पहले कारगिल की बरफीरी शोटियों पर हुई हमारी वीज़े को आज पूरा देश एक साथ याद कर रहा है उन भीरों की याद और उनके सम्मान में जगह जगह पर कारगिल वीज़े डिवस मनाया जा रहा है अनेक कारकरम आयूजित किये जा रहे है यह सभी कारकरम बिपरीद परिसितियों में हमारी सेनाओ द्वारा युद्ध जीतने की खुशी की याद में तो हैं ही साथे या भारत देश की जनता के लिए एक महान प्रेणा के स्रोत भी है साथियों यह वीज़िवस किसी भूभाग विशेश को जीत लेने या उसे बचाये रखने भर की याद तक सीमित नहीं है यह दिवस देशों के बीच हुई गोली बारी और बारूदी युद्ध में हमारी विए की याद तक ही सीमित नहीं है बलकि यह दिवस हमारे देश के त्याग, बलिजान, साहश, समर्पन, शौर और संकल्प की बहान परंपरा की एक बहान कड़ी की रूप में दर्ज है साथियों, युद्ध के समय मैदान में भले ही कुछे एक हजार सैनिकों परवास्तों में पूरा देश वह युद्ध लड़ रहा होता है सभी देशवाशियों की आसाएं, आकांचाएं और इच्छाएं एक साथ आकर अपने राष्ट की जीत पर ठहर जाती है मुझे वह दर्श आज भी अपनी आखों में साफ दिखाई पड़ता है जब टीवी पर यह सुदूर शेत्रों में रेडियो पर कारगिल युद्ध से जुड़ी खबरें आती थी तो गाओं के गाओं और शहरों में आफिस दफ्टर में लोग अपना काम छोड़ कर खबर की तरफ मुड़ जाते थे देश की बच्चे बच्चे को कारगिल द्राश टाइगर हिल जैसे नाम रठ गये थे सबकी आँखों में बस एक ही उबीद और एक ही विश्वास किसी भी सूरत में भारत भारत देश की वीज़ है आप लोगों को याद होगा भागोलिक परिस्टियों के चलते कई बारी स्टियां हमारे बिपरीत हुई मामला आगे पीछे हुआ पर नमन है उन देश वक्त वीर युद्धाओं को जिन्होंने अपने संकल पर तनिक भी आँच नहीं आने दिए वह मोर्चे पर लगा था डटे रहे और अंततह तमाम छल और सडियंत्र को मात देते हुए बियए होकर वापस आये इस तरह है जीत हमारे संकल और उमीदों की जीत थी पेरे प्यारे शाथियों कारगिल ना केबल हमारे रास्ती स्वाविमान का बलकि एक इन जस्टिस के खिलाफ उठाए गए एक बड़े कदम का भी प्रतीक था और रहेगा कारगिली बीजय के सिल्पी तत्कालीन प्रधानमंत्री स्री अटल वहरी बाज पेई जी ने उस समय रास्ती सुरक्षा पर अपना जो दृष्टिकोंड प्रस्तुत किया था उसका जिक्र मैं यहां करना चाहूंगा उन्होंने कहा था हमने यह साबित कर दिया कि हम किसी बाहरी दबाव के सामने नहीं जुकेंगे हमने यह भी साबित कर दिया कि हम एक जिम्मेदार रास्त हैं रास्ती सुरक्षा के दाएरे में हम जो कुछ भी करते हैं वो हमेशा आत्मरक्षा के लिए करते हैं आक्रमन के लिए नहीं है और अगर दुश्मन देश में कभी हमारे उपर आक्रमन किया तो हमने यह भी साबित कर दिया कि कारगिल की तरह हम उसे मुहतोड यवाब भी देंगे साथियो यह सेंटिमेंट जैसा 21 साल पहले था वैसा ही आज भी है हम शांत चाहने वाले देश हैं पर किशी संकट के समय अपनी रास्ति एकता और संप्रवता के लिए बड़े से बड़ा कदम उठाने के लिए हम हमेशा तयार है अभी हाल ही में मुझे लेह लद्दाक जाने और वहां से इन बीर सपूतों को फ्रद्धानजली देने का उसर प्राप्त हुआ था इसके पूर्व हमारे आदर्णी प्रधानमंत्री स्रिंदर्णर बोदी जी का भी वहां जाना हुआ था और उन्होंने वहां अपने सैनकों के साथ एक जीवंद स्वंद स्थापित किया मैंने अनुभव किया कि कितनी कठिन और विपरीत परिस्टियों में भी हमारी जामाज बहादरों ने अपना सैयम और धैर बनाए रखकर दुस्मनों को मुहतोड जवाब दिया था वे अपने दिल और दिमाग दोनों से इस देश को समर्पित थे और मुझे कहते हुए खुशी हो रही है कि बीस वर्स पहले के मुकाबले मैंने वहां बहुत बड़ा बदलाव देखा वह चाहे एक्विप्मेंट प्रफाइल हो हाल ही में डिप्लाइड गंस हो या फिर एरि आपमेंस और बीमपी की भी स्पीडी म स्पीडि में शक्षम हैं वित्रो या भीस हमें याद दिलाता है कि एक सैनिक हमेशा एक सैनिक होता है वो है ना किसी जात का होता है ना किसी मजभब का ना किसी वर्ग का होता है ना किसी वर्ण का उसका एक मात्र धर्म होता है कर्तब बेनिस्ठा सैनिक का एक मात्र धर्म होता है अपने राफ्ट के परती कर्तब बे और सेवा भाव यह कहते हैं मुझे गर्व होता है कि हमारी आर्ण फोर्सेश की इसी कमिटमेंट के कारण हमारा देश एक सुरक्षित और गौरव पुर्ण जीवन जीता है चाथियों आज हम देश वास्यों को अपने सैनिकों की इसी निष्ठा और कर्तब विभाव का अनुकरन करने की जरूरत है हम सबको अपने देश का एक इमानदार सैनिक बनने की जरूरत है देश की सीमा पर रहकर देश की सिवा करना एक सैनिक का धर्म तो है ही साथी देश के अंदर रहकर भी देश के प्रति अपने कर्तब्यों का इमानदारी से निर्वाह करना भी एक सैनिक धर्म ही है इस देश को सुरक्षित रखने का कारे अगर हमारे सीमा के सैनिक कर रहे हैं तो इसकी एकता, अखंडता और भाई शारे को बरकरार रखना हमारी जिम्मेलारी है हमारे जिश में हमेशा अमन्चैन बना रहे, आपसी सोहारद बना रहे और हम लगातार विकास के पत पर उन्मुक रहें मैं समझता हूँ, हमारे बीर बहादुर जवानों के लिए यह सबसे बड़ी सर्दान जली होगी साथियों, यह हमारे जिश के बीर जवानों के परती कृतक गता का भाव रखता है मात्र भूम की सेवा में इन बीर सपुतों का वेलगान यद्यप बेजोड है और इसकी कोई कीमत नहीं चुकाई आ सकती है लेकिन हम भी स्वाफ दिलाते हैं कि यह सरकार सही हुई इन बीर जवानों के परिजनों के साथ खड़ी है आज का हमारा हर वैरियर आने वाले कल का सम्मानित वेटरन है अपने वेटरन्स की कुशलचेम और उनकी संतुष्टी सुलिश्चित करना यह हमारा परम करतब्य है और यह सरकार अपने करतब्य को अच्छी तरह समझती है देश की स्यवा का उसर मिलने के साथ ही वन रैंक वन पेंसन जैसी पहल पर कारिकरना इसका एक उडाहन है ऐसे ही और भी कई उडाहन हैं जिनमें हमारे वेटरन्स के वेलफेर और उनके रीशेटल्मेंट और हेल्थ केर पेंसन पॉलसी बच्चों के एजुकेशन ग्रिवेंस रिड्रेशल सिस्टम के साथ साथ बरतमान में आई महामारी यानि कोबिड रिस्पांस के लिए भी हमारी और से बड़े पैमाने पर प्रिजास किया जा रहे हैं सभी हेल्थ केर आर्गनाईजेशन के रिजिनल सेंटर्स को यह एडवेजरी जारी की गई है कि किसी भी वेटरन कोबिड नाइंटीन पेसेंट का इलाज एसी एसेस नारम्स के तहत ही किया जाएगा मुर्या जानकर बहुत ही अच्छा लगा और सचमुच मुझे गर्वकी भी अनुट हुई कि केंद्रिय साइनिक बोर्ड ने पूरे देश से एक लाख अस्षी हजार ऐसे एक फर्विसमेन को आइडेंटिफाई किया है जो आवश्यक्ता पढ़ने पर करोना काल में भी अपनी सेवाएं देने के लिए उपलम्द है आपडा के इन दिनों में हमारे इन पूर्व साइनिकों ने देश के विभिन हिस्षों में होम क्वरेंटाईन की व्यवस्था करने लोगों से फिजिकल डिस्टैंसिंग का अनुपालंग करवाने और इंटर स्टेट माइगरंट वर्कर्स की मुव्मेंट कंट्रोल करने में अपना सहयोग दिया है देश सेवा की इससे बड़ी पराकास्था और क्या हो सकती है कि जिन से इनकों ने कल तक सीमा पर अपने देश की सुरक्षा की आज संकट के समय सीमा के अंदर भीवे तन मन से देश को अपनी सेवा देने के लिए ततपर है मेरे साथियो मैं पुनह एक बार अपने बीर जवानों के प्रति प्रद्धान्जली अर्पित करते हुए हर हाल में उनके परजनों की देख भाल का संकल्प दोहराता हुँ और हर इस्टि में उनके साथ खड़े होने का बचन देते हुए अपना निवेदन यहीं समाप्त करता हुँ आप सबको धन्यबाद, जय हिंद